झेए गायज आप सभी का स्वागत है आप देख रहें शेयर मार्केट का जठा जैसे गायज आप देखी सेक्ते हैं थम्निल की उपर आज हम बात करें जा रहें जो बिलॉंग करता है स्टिल से कि जो कि है और दूसरा है गाई जो की बिलॉंग करता है रियलिटी से क्टर से कुछ दिन पहले एक नम्डेसी की भी बहुत बड़ी निउस निकल के आए थी उसे के साथ अगर बात की तो दिन पहले जो कि मैंने वीडियो भी बना था आप चाहो तो उस वीड हो चुके हैं सो उसे के साथ अगर निउ टार्गेट की भी बात करूँ गाई मुझे लगता है कि आने वाले समय में शायद आपको 352 तक के भी टार्गेट दिखा सकता है गाई देखा गया तो 355 वाला बहुत ही स्ट्रॉंग रिजिस्टनस है जिसके वज़े से मुझे लग गई मुंबई जैसे शहर के अंदर अगर बात की जाए तो स्टैंप डूटी भी कम कर दी गई 5% से इसे बिक सेटी में हर जग़े बनाया गई 5% से स्टैंप डूटी को कम कराया गए उसे के साथ देखा गया तो work from home चालो है सभी का पता है IT सेक्टर के जितने भी workers है या फि साधे तर 60% लोगों का भी work from home चलो जिसके चलते वे गाइस क्या हो रहा है कि office बनाना है घर को तो अभी घर तो बड़ा चाहिए तो जिसके चलते वे कुछ लोग बड़ा घर ढूंड रहे है उसी के साथ देखे काया तो स्टैंप डूटी कम हो गई जिसके चलते वे लोगो अगले हपते में शायर जिसके अंदर और भी तेजी बन सकते जो कि अगले हपते में भी यह 10% तक की उच्छाल मार के देखा सकता गया तो देखे इसके उपर नजर बनाये रखे गई तीन सो बावन के इसके टार्गे बनाये अगर इसके आज के दिन की प्रफॉमंस की भी क्यावते खिर शेंबस के ढार्ट गई आप जैसे कीं देख सकते मैं सीधे आपको नजर के ऑफिशल वेबसाइट पर लेके जा रहा हुआ है आप चाओ तो वहां भी फोकस में रहेगा कल के मंडे के दिन जैसे ही खुलेगा गईज शायद मेरे को लग रहा है कि green में ही खुलेगा गईज देखा गया तो एक green numbers के अंदर ही खुलेगा गईज तो इसके उपर भी focus बनाए रखे जैसे के बात कि जैसे बात कि अगले अगले हथा तक यह शायद टाइम में आप देख सकते हैं बुम हो गया था पूरी तरह से तो देखा गया तो गईज जब न्यूज आगए गईज डी मर्जर की तो मैंने तब कहा था आपको एक 180 तक के टार्गेट्स दिखा सकता है जो कि अभी उसने अच्छों नहीं किये बट शायद आने वाले समय में 180 के टार्गेट्स आपको आच्छों करके दिखा उसी के साथ साथ गईज न्यू टार्गेट्स भी आप याद रख लेना फिद आपको शायद 192 तक के भी तो उसके सीधे सीधे गाईज एक ही रिजन था जो की था डी मर्जर का गाईज तो जिसके चलते वे अंदर बहुत ज्यादा आपको तेजी बन रहे है ऐसे दिख रहा है गाईज अगर बात की जाए गाईज इसके ओफस आने वाला मंडे की दिन तो गाईज देखा गया तो देखा गया तो उसके अंदर हो रहा ऐसा एक डिमर्ज कमपनी एने अमडी सी के बात की जाए गाईज एने अमडी सी कमपनी अलग हो रहे है जिसके चलते वे गाईज दो हिस्सों में शेर बटेंगे जिसके पास एने इम डी से के एक फॉर एक्जामपल के अगर सव शेर है तो उसके पास सव ही रहेंगे और उसे के साथ-साथ एने अमडी से स्टील के भी सव शेर एड़ हो जाएंगे बट फर्क इतना होगा गाईज कि एने अमडी से स्टेल का फेस वेल्यो नगे तो गईज इतना ही सिर्फ वोट आहिए तो बस देखे गाईज इसके उपर आप ध्यान लगा कि देखे गई इसके अंदर शायद बहुत बड़ी तीजी बन सकते उसे के साथ सथ आपको एक तरह से फ्री शेर्स भी मिल रहे जो कि फेस्ट वैल्ली वन रहेगी गाईज अगर बात कि जा गईज तो आने वाले शायद समय में इसके अंदर अगर आप अभी 172 क चल रहा है तो गईज देखे शायद आने वाले समय में आपको एक करेक्शन कराके दिखा सके क्यूंकि इसके अंदर भी स्प्लिट होने के बज़े शायद इसके प्राइस में आपको कुछ गिरावट नजर आएगी उस समय तो बड़ गाईज वो प्राइस में गिरावट न तो आपका जितना भी अभी अमाउंट रहेगा उतना ही अमाउंट वहां दिखाएगा जितना प्रॉफिट हुआ है वहां भी उतना ही प्रॉफिट होगा बस एक तरह से स्प्लिट हो रहें गाईज यह समझ लीजा फॉर एक्जम्पल करें तो आपको जितनी MDC के शेर मिले आपको बताया कि डिवान बहुत ज्यादा बढ़ गई उसे के साथ अगर NMDC के बात कुरूं गाईज देख रहे हैं डी मर्जर के वजह से NMDC के अंदर एक ज्यादा तीजी बनी वही तो गईज इन दोने शेर के उपर फोकस बनाए जैसे कि मैंने टार्गेट के उपर आप नजर बनाए रहे हैं चलेगा इस मिलते हैं नेक्स रोड़ में तब तक लिए टाटा बाई बाई